स्टूडेंट, आपका स्वागत है Nageen best digital learning channel पर। आज हम लेकर आए हैं क्लास ट्वेल्थ की हिंदी बुक Abhivyakti aur Madhyam का Chapter 5 विशेष लेखन के स्वरूप और प्रकार का पार्ट टू। हमने लास्ट वीडियो में इसका पार्ट वन देखा, उसको अच्छे से समझा, लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन किया। उसमें हमने विशेष लेखन क्या है, विशेष लेखन की भाषा शैली क्या होती है, कौन-कौन से क्षेत्र में विशेष लेखन किया जाता है और उसके अंदर विशेषज्ञता लेने के लिए क्या करना होता है, हर चीज़ की चर्चा को हमने एक्सप्लेन में किया, बारीकियों से उसकी शैली पर चर्चा की। तो अब आगे हम पढ़ते हैं कि विशेष लेखन की कुछ चुनिंदा क्षेत्रों में हमने कौन सी शैली पर चर्चा करेंगे। तो आगे है पार्ट टू, कारोबार और व्यापार। हम कारोबार और व्यापार के ऊपर विशेष लेखन की शैली की चर्चा करेंगे। भाई उसमें कौन सी शब्दावली यूज होंगी, किस शैली से उसका पत्रकार अपनी रिपोर्ट को तैयार करता है। अगर आप रोज समाचार पढ़ते हो तो आपने ध्यान दिया होगा कि समाचार पत्र में कारोबार और अर्थ जगत से जुड़ी खबरों के लिए अलग से एक पृष्ठ होता है। भैया अगर आप रोज़ न्यूज़पेपर को पढ़ते हो तो आपने ध्यान दिया होगा कि समाचार पत्र में कारोबार और अर्थ जगत से जुड़ी खबरों के लिए एक अलग से कॉलम होता है, अलग से पेज होता है। कुछ अखबारों में आर्थिक खबरों के दो पृष्ठ प्रकाशित होते हैं। भाई कुछ अखबारों में तो दो दो पेज के पृष्ठ छप जाते हैं आर्थिक खबरों के लिए। यहाँ कहा जाए तो गलत नहीं होगा। भाई अगर हम यहाँ पे कहें कि समाचारों में अगर आर्थिक और खेल का पृष्ठ ना हो तो वह संपूर्ण समाचार पत्र नहीं माना जाएगा। भाई अगर यह कहा जाए ना कि न्यूज़पेपर में आर्थिक और खेल का पृष्ठ ना हो, पेज पन्ना ना हो न्यूज़पेपर के अंदर, तो वो न्यूज़पेपर नहीं माना जाएगा। इसकी वजह यह है कि अर्थ यानी धन हर आदमी के जीवन का मूल आधार है। भाई धन हर आदमी के जीवन का मूल आधार है। हमारे रोजमर्रा के जीवन में इसका खास महत्व है। और हम बाजार से कुछ खरीदते हैं, बैंक में पैसे जमा करते हैं, बचत करते हैं, किसी कारोबार के बारे में योजना बनाते हैं या कुछ भी ऐसा सोचते या करते हैं जिसमें आर्थिक फ़ायदे, नफ़ा नुकसान आदि की बात होती है, तो इन सब का कारोबार और कारोबार और अर्थ जगत से संबंध जुड़ता है। भाई इन सब का सीधा संबंध कारोबार और अर्थ जगत से जुड़ता है और जिसके बारे में नॉलेज न्यूज़पेपर के अंदर छपे आर्टिकल से ली जाती है। यही कारण है कि कारोबार, व्यापार और अर्थ जगत से जुड़ी खबरों में काफ़ी पाठकों की रुचि होती है। आप अक्सर सुनते होंगे कि शेयर बाज़ार का सेंसेक्स इतना चढ़ा या नीचे गिर गया। भाई आप हमेशा ही सुनते आए होंगे कि शेयर बाज़ार का सेंसेक्स कितना ऊपर चढ़ा, इतना नीचे गिर गया। इसी तरह सोने चांदी के भाव को, विदेशी मुद्रा को जैसे डॉलर, पाउंड आदि की कीमत को आप रोज़ न्यूज़पेपरों में देखते होंगे। ज़रूरी उपभोक्ता और चीज़ों की कीमत या खेती बाड़ी से जुड़ी चीज़ों की कीमत घटती बढ़ती रहती है। इसके पीछे कौन कौन से कारण हैं, आम लोगों को इससे क्या फ़ायदा और क्या नुकसान होगा, इसका उनके जीवन पर क्या असर पड़ेगा, उन्हें बचाव के लिए क्या करना चाहिए आदि जानकारियों में आम पाठकों की भी दिलचस्पी होती है। भाई इस सब चीज़ों के बारे में जानकारी लेने के में आम पाठक यानी आम जनता की भी दिलचस्पी होती है हर चीज़ की। कारोबार, व्यापार और अर्थ जगत का क्षेत्र काफ़ी व्यापक है। इसमें कृषि से लेकर उद्योग तक और व्यापार से लेकर शेयर बाज़ार तक अर्थव्यवस्था से जुड़े सभी क्षेत्र शामिल है। भाई कारोबार, व्यापार और अर्थ जगत में काफ़ी व्यापक है। ये चीज़ें पूरे उसमें बहुत दूर तक फैली हुई है। इसमें कृषि से लेकर उद्योग तक, व्यापार से लेकर शेयर बाज़ार तक अर्थव्यवस्था बहुत दूर तक फैली हुई है। इन सभी क्षेत्रों में एक साथ विशेषज्ञता हासिल करना कठिन है। भाई इन सभी चीज़ों में हम विशेषज्ञता हासिल नहीं कर सकते, हम सिर्फ एक ही पर अपनी विशेषज्ञता हासिल कर सकते हैं। भाई वो चाहे किसी के ऊपर आप लोग शेयर बाज़ार, व्यापार, कृषि, उद्योग, किसी के ऊपर भी आप एक पे विशेषज्ञता हासिल कर सकते हो, आप सब पर नहीं कर सकते। यही कारण है कि कारोबार और अर्थ जगत में भी आपको कोई खास क्षेत्र चुनना पड़ता है। भाई कारोबार और अर्थ जगत में भी आपको कोई खास क्षेत्र चुनना पड़ेगा। जैसे कोई शेयर बाज़ार का विशेषज्ञ है तो कोई निवेश के मामलों मामलों का, कोई बैंकिंग का विशेषज्ञ है तो कोई प्रॉपर्टी के क्षेत्र में ज़्यादा जानता है, कोई बजट का जानकार है तो कोई मंडी का। भाई हर कोई किसी ना किसी चीज़ का जानकार होता है। एक आदमी सारी चीज़ों की जानकारी नहीं रख सकता। हर एक आदमी के पास एक चीज़ की विशेषज्ञता होती है।
पिछले कुछ वर्षों में आर्थिक पत्रकारिता का महत्व काफ़ी बढ़ा है। भाई पिछले कुछ सालों में ना आर्थिक पत्रकारिता का महत्व बढ़ा है। ऐसा इसलिए क्योंकि देश की राजनीति और अर्थव्यवस्था के बीच रिश्ता गहरा हुआ है। देश की राजनीति और अर्थव्यवस्था के बीच एक गहरा रिश्ता बना है। खासकर आर्थिक उदारीकरण और देश में खुली अर्थव्यवस्था लागू होने के बाद से अर्थव्यवस्था में व्यापक बदलाव आया है। राजनीति भी इससे अछूती नहीं रही। भाई राजनीति भी इससे पीछे नहीं रही है। वैसे भी अर्थनीति और राजनीति के बीच गहरा रिश्ता होता है। भाई अर्थनीति और राजनीति के बीच गहरा रिश्ता होता है। इसलिए एक आर्थिक पत्रकार को देश की राजनीति और उसमें हो रहे बदलाव को भी जानकारी होनी चाहिए। भाई इसलिए एक आर्थिक पत्रकार जो होता है उसको देश की राजनीति और उसमें हो रहे बदलाव की भी जानकारी होनी चाहिए। आर्थिक मामलों की पत्रकारिता सामान्य पत्रकारिता की तुलना में काफ़ी जटिल होती है। भाई सामान्य पत्रकारिता जो होती है, सामान्य न्यूज़ की पत्रकारिता जो होती है, वो आर्थिक मामलों की पत्रकारिता से काफ़ी जटिल होती है, मुश्किल होती है। ऐसा इसलिए क्योंकि आम लोगों को इसकी शब्दावलियों के बारे में या उनके मतलब के बारे में ठीक से पता नहीं होता। आर्थिक मामलों की जो शब्दावलियाँ होती है उनको आम लोग उनको नहीं जानते हैं, बहुत मुश्किल होती है उनके लिए। उसे आम लोगों की समझ में लाने, आने लायक कैसे बनाया जाए, यह आर्थिक मामलों के पत्रकार के सामने सबसे बड़ी चुनौती होती है। भाई उसे आम लोग समझ सके उस शब्दावली को, उसे आसान तरीके में कैसे बनाया जाए, पत्र पाठकों के सामने कैसे उसको लाया जाए, यह पत्रकार के सामने सबसे बड़ी चुनौती होती है। लेकिन इसके साथ ही आर्थिक खबरों का एक ऐसा पाठक वर्ग भी है, लेकिन आर्थिक खबरों का एक ऐसा पाठक वर्ग भी है जो उस क्षेत्र से जुड़ा होने के कारण उसके बारे में काफ़ी जानता है। एक आर्थिक पत्रकार को इन दोनों तरह के पाठकों की ज़रूरत को पूरा करना पड़ता है। इसलिए आर्थिक मामलों पर विशेष लेखन करते हुए इस बात का हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि वह किस वर्ग के पाठक के लिए लिखा जा रहा है। भाई पाठक को, एक पत्रकार को लिखते समय यह जरूर इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आर्थिक मामलों पर विशेष लेखन जब वो कर रहा है तो उसको किस वर्ग के पाठकों के लिए लिखा जा रहा है, उस चीज़ का उसे ध्यान रखना चाहिए। कारोबार और अर्थ जगत से जुड़ी रोजमर्रा की खबरें उल्टा पिरामिड में लिखी जाती है। शेयर बाजार के एक समाचार के उदाहरण पर गौर कीजिए। भाई इस तरह की विशेष न्यूज़ जो है, रोजमर्रा की खबरें जो विशेष न्यूज़ कारोबार और अर्थ जगत की होती है, यह उल्टा पिरामिड शैली में लिखी जाती है। शेयर बाजार का एक एग्जाम्पल दे, देखिए, जिससे आपको पता चलेगा कि किस तरह ये रिपोर्ट तैयार की जाती है। स्टॉकिस्टों के चौतरफा बिकवाली से उड़द टूटी। भाई शेयर बाजार में ये किराने के सामान भी शेयर बाजार की तरह होता है। स्टॉकिस्ट भाई किस तरह रेट अप डाउन होते हैं हर चीज़ के। देखिए, नई दिल्ली स्थानीय मंडी में स्टॉकिस्टों की चौतरफा बिकवाली से उड़द दो दिनों में डेढ़ सौ रुपये टूट जाने से गिरकर बत्तीस सौ अस्सी, बत्तीस सौ नब्बे रुपये रह गई। मुंबई में भी सौ रुपये लुढ़क कर इकतीस सौ रुपये बोली गई। भाई उड़द दाल की जो बोली गई है नई दिल्ली में बत्तीस सौ अस्सी या बत्तीस सौ नब्बे रही है और मुंबई में इकतीस सौ रुपये रही है। मोठ भी सौ रुपये गिरकर छब्बीस सौ पचास और सत्ताईस सौ रुपये के निम्न स्तर पर आ गई है। मसूर भी ललितपुर एवं सिरोह लाइन से प्रचुर मात्रा में आने एवं ग्राहक के कमजोर होने से पच्चीस पचास रुपये टूटकर मोटी उन्नीस सौ रुपये और टूटी हुई चौबीस सौ पचास रुपये रह गई है। अरहर में भी पच्चीस रुपये की मंदी आ गई, जिससे यहाँ की भी मिलों की मांग ठंडी पड़ने एवं स्टॉकिस्टों की बिक बिकवाली से पैंतालीस पचास रुपये गिरकर तेईस सौ पच्चीस, तेईस सौ पिचहत्तर रुपये का भाव रह गया है। इसकी दाल में भी पचास रुपये की मंदी आ गई है। इन रोजमर्रा की खबरों के अलावा सोने की बढ़ती कीमतों का विश्लेषण करता एक फीचर प्रस्तुत है। भाई एक सोने की कीमत की बढ़ती हुई कीमतें जैसे बढ़ रही है उसका विश्लेषण करते हुए एक फीचर प्रस्तुत है। फीचर का एग्जाम्पल देखो जो विशेष लेखन का अच्छा उदाहरण है। नित्य नया शिखर नया निखार, भाई उन्होंने उसको टाइटल दिया नया शिखर नया निखार। सन 2005 और 6 में शेयर बाजार की स्थिर गति के से मंझोले निवेशक भले ही इस दुविधा में पड़ रहे हों कि कौन सा शेयर या म्यूचुअल फंड खरीदे, लेकिन अब उन्हें ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि सबसे ज़्यादा मुनाफा तो उन्हें उनके बैंक लॉकरों या बेडरूम की अलमारियों में बंद चमकदार पीली धातु ही दे रही है। आखिर सोने की कीमत 2005 में 18 फीसदी बढ़ी तो इस साल जनवरी से मई तक के में इकतीस फीसदी का इजाफा हो गया। कुल मिलाकर पिछले साढ़े पाँच साल में इसकी कीमत में डेढ़ सौ फीसदी इजाफा हुआ है। खास बात यह है कि इस धातु की चमक फीकी पड़ती जा रही है और आभूषणों के मालिकों को यह एहसास हो या ना हो, आभूषण खरीदारों को यह इल्म निश्चित रूप से है। पिछले दिनों शादियों के सीजन जब जीरो पर था तो देश भर के आभूषण निर्माता अपने कलेक्शन को नए सिरे से डिजाइन करने में लगे थे। वे हल्के वजन के गहने बना रहे थे ताकि खरीदार की जेब पर अधिक भार ना पड़े। इससे इस नतीजे पर ना पहुँचे पहुँच जाइए कि बढ़ती कीमतों से खरीदारों की कतारें छोटी हो गई। पिछले साल भारत को सोने की बढ़ती मांग पूरी करने के लिए साढ़े सात सौ टन सोना आयात करना पड़ा। यह मांग 2004 के मुकाबले 100 टन अधिक बढ़ गई थी। विश्व स्वर्ण परिषद को इसमें इस साल कोई नाटकीय बदलाव आने की उम्मीद नहीं है। भाई इसमें बताया गया है कि 2005-6 में शेयर बाजार की स्थिर गति से म्यूचुअल लोग ये सोचते थे कि अपना पैसा शेयर म्यूचुअल फंड में लगाएं या हम कहाँ पर अपने पैसे को इन्वेस्ट करें, पर उनका सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट तो बैंक लॉकर या बेडरूम में रखे हुए पीली धातु जो सोने की तरह चमकती है, सोना ही थी। 2005 में अठारह फीसदी बढ़ा था, आज वो डेढ़ सौ फीसदी बढ़कर बढ़ गया है। दिन ब दिन सोने की कीमतें बढ़ती ही जा रही है। इसकी वजह भी है कि शुरू से ही सोने में निवेश करते आए भारतीयों की इसके महत्व में पूरी आस्था है, लिहाजा वे इसमें निवेश करते रहेंगे। उन्हें पूरी उम्मीद है कि साल के अंत तक सोने की कीमत बारह हजार प्रति सौ दस ग्राम को छूने लगेगी। अन्य संपत्तियों के विपरीत सोने का को निवेशक और उपभोक्ता दोनों ही खरीदते हैं। पहली श्रेणी के लोग इसे मुनाफा कमाने के लिए खरीदते हैं तो दूसरी अपने शौक पूरा करने के लिए। आज भारत और विदेश में दोनों ही तरह के खरीदार सक्रिय हैं। हालांकि सोने की कीमतें शेयर बाजार, सरकारी बॉन्ड और अचल संपत्ति की कीमतों से अधिक प्रभावित नहीं होती। इस बार इस कीमती धातु की कीमतें इससे टक्कर ले गई। भारत और चीन में औद्योगिक मांग बढ़ने से तांबा, जिंक और इस्पात की कीमतें भी पिछले दो सालों से बढ़ती जा रही है। इस तरह पिछले बारह महीनों में सोने की कीमतों में पैंतालीस फीसदी उछाल आया है। इसके बावजूद यह वृद्धि तीसरे नंबर पर है, क्योंकि तांबे ने एक सौ सोलह फीसदी, चांदी ने अठहत्तर फीसदी बढ़ोतरी दर्ज की है। भाई चांदी अठहत्तर फीसदी बढ़ोतरी पर है, तांबा एक सौ सोलह फीसदी की बढ़ोतरी पे है और सोना पैंतालीस फीसदी की उछाल आया है।
ईंधन की कीमतें भी मानो आग में घी का काम कर रही है। पिछले हफ़्ते तेल की कीमत पिचहत्तर डॉलर प्रति बैरल हो गई और यह सौ डॉलर प्रति बैरल का भयावह आंकड़ा भी छू सकती है। खासकर भारत और चीन में तेल की कीमतों में गिरावट नहीं आई। जैसा कि आनंद राठी सिक्योरिटीज ने के सह उपाध्यक्ष किशोर मानते हैं, तेल की ऊँची कीमतों से आमतौर पर अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति आती है। इससे मुद्राओं की कीमत घटने लगती है। बेशक ऐसा होता हो, पिछले साल डॉलर की कीमत में तीन फ़ीसदी अवमूल्यन हुआ है। हालाँकि अमेरिका के फेडरल रिजर्व ने ब्याज दर बढ़ाकर मुद्रास्फीति के प्रभाव पर नियंत्रण कर लिया, लेकिन चूँकि पिछले कई दशकों से तेल के नए स्रोत की खोज नहीं हो पाई और तेल की मात्रा बढ़ाना लंबी और व्यवसाध्य प्रक्रिया है, तेल की कीमतों तेल की कीमतों में जल्दी गिरावट के आसार नहीं हैं और केंद्रीय बैंक मुद्रा की आपूर्ति से छोड़कर छेड़छाड़ करके इससे होने वाली मुद्रास्फीति का मुकाबला नहीं कर सकते, यानी डॉलर और यूरो जैसी मुद्रा के मूल्य में अभी और गिरावट अवश्यंभावी है। इससे दुनिया भर में समझदार निवेशक डॉलर प्रभावित निवेश, मसलन सरकारी बॉन्ड और प्रतिभूति से पैसा निकालकर कहीं और, जी हाँ, आपका अनुमान सही है, सोने में निवेश करेंगे। भाई लोग अपना पैसा निकालकर सरकारी बॉन्ड और प्रतिभूति कहीं और नहीं लगाएँगे, ना सरकारी बॉन्ड में लगाएँगे, ना किसी डॉलर वॉलर में लगाएँगे, वो सोने में निवेश करेंगे। उनका तर्क है मुद्रास्फीति से बचने के लिए इससे बढ़िया ढाल और क्या होगी। भाई लोग मानते हैं कि मुद्रास्फीति से बचने के लिए इससे बढ़िया ढाल क्या होगी। जब सोने की कीमतें कुलाचे भर रही है तो नए निवेशक भी इस ओर मुड़ रहे हैं। भाई जब सोने की कीमतें आसमान को छू रही है तो सोना खरीदने वाले नए निवेशक भी इसी ओर ही मुड़ रहे हैं। वो शेयर बाजार में पैसा नहीं लगा रहे, वो सोने की तरफ मुड़ रहे हैं। योजना शुरू की थी जिसे गोल्ड एक्सचेंज ट्रेड्स फंड नाम दिया गया। यह एक तरह का म्यूचुअल फंड है जहाँ प्रत्येक इकाई का मूल्य एक औंस सोने का दसवां सिक्का हिस्सा है। विश्व स्वर्ण परिषद की भारत शाखा के प्रबंध निदेशक संजीव अग्रवाल कहते हैं, जब से यह फंड लंदन और न्यूयॉर्क में उतारा गया, गोल्ड म्यूचुअल फंड्स ने 500 टन सोना उगा लिया है। इसके अलावा सोने में निवेश करने वाले निवेशक गहनों, सोने की छड़ों और गिन्नियों में ही निवेश नहीं कर रहे हैं, वे एमसीएक्स और एनसीडीएक्स जैसे कमोडिटी एक्सचेंज के ज़रिए सोने की डीमेट स्वरूप में भी निवेश कर रहे हैं। भाई लोग खाली गहनों में ही निवेश नहीं कर रहे हैं, वो अलग अलग तरह के कमोडिटी एक्सचेंज में भी सोना निवेश कर रहे हैं, अपने पैसों को निवेश कर रहे हैं। फ्यूचर्स भविष्य में सोने की कीमत बढ़ने की शर्त में भी निवेश कर सकते हैं। इसके लिए उन्हें सिर्फ चार फीसदी मार्जिन का ही भुगतान करना होता है। भाई चार फीसदी मार्जिन का ही भुगतान करना पड़ेगा अगर वो स, वो सोने की वो सिक्के को ले ले। इससे ना सिर्फ भारी मात्रा में खरीद हो रही है, इसी वजह से कीमतें भी बढ़ रही है, बल्कि यह सुरक्षित भी है। इससे लूटपाट और बैंक डकैती में सोना गंवाने से भी बचा जा सकता है। एक तरह से यह कर की दृष्टि से भी एक बेहतर विकल्प है। जैसा कि बताते हैं, इस पर अल्प अवधि पूंजी लाभ कर की ही लगता है, जबकि आभूषण या डीमेट गोल्ड पर अतिरिक्त संपत्ति कर लगता है। जाहिर है मांग कम ही नहीं हो पा रही। बाजार का नियम है कि मांग की तुलना में आपूर्ति कम हो तो निष्कर्ष की सहज ही कल्पना की जा सकती है। भाई बाजार में अगर इसकी मांग अब तुलना में कम होगी, सोने की मांग कम होगी, तो इसकी कल्पना नहीं की जा सकती। यानी भारी मूल्य वृद्धि विश्व में सर्वाधिक सोना उत्पादन करने वाला देश दक्षिणी अफ्रीका भी अब कम उत्पादन कर रहा है। दक्षिणी अफ्रीका को सोने की खान कहा जाता है, अब वो भी सोने का उत्पादन कम कर रहा है। सन 2005 में इसका सोना उत्पादन गिरकर 300 टन हो गया, जबकि उससे पिछले साल यह आंकड़ा 346 टन था। कोटक कमोडिटी सर्विस में कमोडिटी विश्लेषक राघवन सुंदराराजन इसकी व्याख्या करते हैं कि इस साल कीमतें बढ़ने की वजह एंग्लो गोल्ड अशांति की 2006 की यह घोषणा थी। सन 2006 में क्या घोषणा हुई थी? सोने का उत्पादन घट जाएगा, 2007 में स्थिर हो पाएगा, इसलिए थोड़े बहुत उतराव चढ़ाव के अलावा सोने की कीमतों में जल्द ही गिरावट आने वाली नहीं है। गीतांजलि ग्रुप के प्रबंधक निदेशक मेहुल चौकसी भी मानते हैं कि अर्थशास्त्री अब यह तथ्य मानने को बाध्य होने लगे हैं कि हर तरह की संपत्ति की कीमत साथ साथ बढ़ने लगी है। भाई इसमें इस रिपोर्ट में यह बताया है कि लोग सोने में निवेश कर कर सोने की कीमत दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। 2005 में, 2006 में, 7 में आज लगभग डेढ़ सौ फ़ीसदी इसकी कीमतें बढ़ गई है। लोग म्यूचुअल फंड से सोना लेकर गिन्नी खरीद लेते हैं। सोने की छड़ी गहनों और गिन्नियों के अलावा सोने के सिक्के भी खरीदते हैं और ताकि जो उसने फुल पेमेंट के हिसाब से चली जाती है। तो लोगों को मानना है ये हमारी इस तरह एक रिपोर्ट फीचर तैयार किया गया था सोने के ऊपर। अब अगर सीधे शब्दों में कहें तो वैसे तो शेयर बाजार और सोने की कीमतों में कोई सीधा संबंध नहीं माना जाता, लेकिन आज यह एक सच्चाई है, दोनों साथ साथ नहीं ऊंचाइयाँ छू रहे हैं। भाई शेयर बाजार भी और सोना भी दोनों ही आसमान की ऊंचाइयों को छू रहे हैं। यह सोने के निवेशकों के लिए कोई चिंता का विषय कतई नहीं होना चाहिए। सोना के निवेशक जो है, सुनार जो है, जो सोना लेते हैं, उनके लिए चिंता का विषय बिल्कुल नहीं होना चाहिए। कई खरीदार तो शर्त लगा रहे हैं कि दोनों का बढ़ना जारी रहेगा, यानी सोना चमक के साथ साथ मुनाफे की सुगंध भी बिखेरता रहेगा। तो इस तरह सोने के ऊपर एक फीचर तैयार करा विशेषज्ञ द्वारा, जिसने सोने की भाई शराफे बाजार के ऊपर अपनी विशेषज्ञता हासिल की है, उसने एक फीचर तैयार किया है सोने की कीमत के ऊपर, तो जो हमें इस चैप्टर के माध्यम से बताया गया है। खेल, नेक्स्ट है हमारा खेल। ये खेल के ऊपर हम किस तरह एक विशेष रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं। खेल का क्षेत्र ऐसा है जिसमें अधिकांश लोगों की रुचि होती है। खेल हर आदमी के जीवन में नई ऊर्जा का संचार करता है। बचपन से ही हमारी विभिन्न खेलों में रुचि होती है। हमने से अधिकांश के भीतर एक खिलाड़ी ज़रूर होता है। भाई हम सब में एक बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनके अंदर खिलाड़ी ज़रूर होता है। जीवन की भागदौड़ और दूसरी जिम्मेदारियों की वजह से ये खिलाड़ी बेशक कहीं दब जाता है। भाई जीवन की भागदौड़, जीवन में इतनी भागदौड़ होती है, इतनी जिम्मेवारियाँ होती हैं, उनके बीच में खिलाड़ी बेशक दब जाए, लेकिन खेलों में दिलचस्पी उसकी बनी ही रहती है। इसलिए आप देखेंगे कि क्रिकेट हो या हॉकी, टेनिस हो, फुटबॉल हो, ओलंपिक हो या एशियाई खेल, ये सब एक उत्सव बन जाते हैं। कई खेल तो देश की संस्कृति में रच बस जाते हैं। भाई कई खेल तो ऐसे होते हैं देश की संस्कृति में रच रच जाते हैं, बस जाते हैं, और इसलिए उन खेलों के बारे में पढ़ने वालों और देखने वालों की संख्या काफ़ी ज़्यादा होती है। भाई अपने रोज़मर्रा के भाग दौड़ के कारण कई लोग अपने खेल जगत के भावों को प्रकट भाई कर नहीं, पूरा नहीं कर पाते अपने सपनों को, लेकिन वो अपने उन्हें खेलने के रच बस संस्कृत में रच बस जाते हैं। उन्हें न्यूज़पेपर के ज़रिए उनकी न्यूज़ों को पढ़ते हैं, उन्हें उत्सव की तरह मनाते हैं और उससे देखने वालों की संख्या काफ़ी बढ़ जाती है। इसलिए हैरत की बात नहीं है कि अखबारों और दूसरे माध्यमों में खेलों को बहुत अधिक महत्व मिलता है। सभी समाचार पत्रों में खेल के एक या दो पृष्ठ होते हैं और कोई भी टीवी और रेडियो बुलेटिन खेलों की खबर के बिना पूरा नहीं होता। भाई कोई भी माध्यम जो न्यूज़ देता हो, चाहे टीवी, इंटरनेट, रेडियो, अखबार कोई भी हो, वो खेलों की न्यूज़ के बिना पूरा नहीं होता। समाचार पत्र और पत्रिकाओं में खेलों पर विशेष लेखन, खेल विशेषांक और खेल परिशिष्ट प्रकाशित हो रहे हैं। इसी तरह टीवी और रेडियो पर खेलों के विशेष कार्यक्रम प्रसारित किए जा रहे हैं। पत्र पत्रिकाओं में खेलों के बारे में लिखने वालों के लिए ज़रूरी है कि वे खेल की तकनीकी और उनके नियमों, उनकी बारीकियों और उनसे जुड़ी तमाम बातों से भली भांति परिचित हो। लेकिन आर्थिक बातों का, नियमों का, उनकी बारीकियों और उनसे जुड़ी तमाम बातों से भली भांति परिचित हो। लेकिन आर्थिक मामलों की तरह ही किसी एक खेल लेखक के लिए हर खेल के बारे में उतने ही अधिकार के साथ लिखना और जानना मुश्किल होता है, क्योंकि कोई क्रिकेट का जानकार होता है, कोई हॉकी की बारीकी बेहतर समझता है और किसी का एथलीट पर अधिकार रहता है और कोई फुटबॉल का जानकार होता है। लेकिन आप जिस भी खेल में विशेषज्ञता हासिल करें, उसके बारे में आपकी जानकारी और समझदारी का स्तर ऊँचा होना चाहिए। आपको उस खेल में बनने वाले रिकॉर्ड्स या कीर्तिमानों के बारे में पता होना चाहिए। भाई आपको जिस खे, कोई भी खेल के बारे में आपने विशेषज्ञता हासिल की है तो आपकी उसके खेल के बारे में पूरी जानकारी, पूरी नॉलेज, समझदारी, ऊँचा स्तर होना चाहिए, हर चीज़ का स्तर ऊँचा होना चाहिए। आपको उस खेल में बनने वाले रिकॉर्ड्स और कीर्तिमान जो फेमस है उस खेल में, उनके बारे में पता होना चाहिए। तथ्यों और पुराने रिकॉर्ड्स को तो अब इंटरनेट पर भी ढूंढा जा सकता है, लेकिन खेल के नियम या उनकी बारीकियाँ या किसी खिलाड़ी की तकनीक के बारे में जानने समझने वाले ही इस बारे में अच्छा लिख बोल सकते हैं। लेकिन एक खेल पत्रकार को अपनी इन जानकारियों को दिलचस्प तरीके से पेश करना चाहिए। एक खेल पत्रकार जो होता है, अपनी सभी जानकारियों को अगर एक दिलचस्प तरीके से पेश करेगा, वह जब किसी मैच का, किसी खिलाड़ी विशेष के प्रदर्शन का, वह किसी भी मैच का और खिलाड़ी के प्रदर्शन का खेल की तकनीक का और इससे जुड़े तमाम पहलुओं का विश्लेषण करता है। तो यह विश्लेषण खेल की तरह ही रोमांचक होना चाहिए। भाई लेखक जो पत्रकार है वो इन सब चीज़ों का, हर चीज़ का विश्लेषण जो करता है, जिन तमाम पहलुओं को देखते हुए जो विश्लेषण करता है, वह विश्लेषण खेल की तरह रोमांचक होना चाहिए। खेलों की रिपोर्टिंग और विशेष लेखन की भाषा और शैली में एक ऊर्जा, जोश, रोमांच और उत्साह दिखना चाहिए। इसके अलावा एक और बात ध्यान में रखने वाली है कि खेल की खबर या रिपोर्ट उल्टा पिरामिड शैली में शुरू होती है, लेकिन दूसरे पैराग्राफ से वह कथात्मक यानी घटनानुक्रम शैली में चली जाती है। क्रिकेट की एक सामान्य खबर का एक उदाहरण देखिए। कोलंबो 15 अगस्त बाएँ हाथ के सीमर चमिंडा वास ने आज घातक गेंदबाजी करते हुए छह विकेट लिए। श्रीलंका ने उनके इस प्रदर्शन की बदौलत दक्षिण अफ्रीका को दूसरे टेस्ट में 313 रनों से रौंद डाला। इस जीत के साथ ही श्रीलंका ने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ सीरीज एक ज़ीरो से जीत ली। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ श्रीलंका की यह पहली सीरीज जीती है। जीत के लिए चार सौ तिरानवे रनों का विशाल लक्ष्य लेकर खेल रही दक्षिण अफ्रीकी टीम मैच के अंतिम दूसरे, दूसरी पारी में सिर्फ 179 एक सौ उनासी रन, रनों पर ढेर हो गई। भाई ये तो उसका मुखड़ा था, उस न्यूज़ का जो विशेष रिपोर्ट खेल के ऊपर बनाई गई है, यह उसका मुखड़ा था। इस मुखड़े के बाद खबर का विस्तार एक कथात्मक रूप ले लेता है। भाई मुखड़े में हमने उसमें बता दिया मुखड़ा क्या होता है। भाई एंडिंग जो होती है वो सम, स्टार्टिंग में आती है और समापन जो होता है वो स्टार्टिंग में आता है और स्टार्टिंग लास्ट में आती है। अब इस जिसमें उल्टा पिरामिड शैली की बजाय कथात्मक शैली का उपयोग किया जाएगा। अब जो इसका विस्तार है उसमें कथात्मक शैली का उपयोग किया गया है। देखिए एसएससी ग्राउंड पर दक्षिण अफ्रीका ने आज दो विकेट पर 21 रनों से आगे खेलना शुरू किया, लेकिन श्रीलंका के तेज गेंदबाजों ने भाई इसमें उन्होंने खुलकर बताया कि किस तरह मैच चला, किस तरह उन्होंने विकेट ली और किस तरह उन्होंने जीत हासिल की। एक एक चीज़ का ब्यौरा खुलकर उन्होंने बताया है। अब क्रिकेट के इस सामान्य समाचार के बाद भाई ये जो सामान्य समाचार उन्होंने बता दिए, इक्यावन रन बनाए बाउंसर, 135 मिनट क्रीज पर रहा पर रहे, जिन्होंने 132 गेंदें खेली, आठ चौके जमाए, शाउन पोलक सस्ते में आउट हुए और 59 रन बनाकर नॉट आउट रहे। दक्षिण अफ्रीका टीम श्रीलंका के खिलाफ पहले खेली और पाँच टेस्ट सीरीज में चार में जीती।
जबकि एक ड्रॉ रही थी। गाले में दोनों के बीच मौजूदा सीरीज का पहला टेस्ट ड्रॉ रहा। भाई ये तो हो गया हमारी रिपोर्ट का बीच का हिस्सा, सामान्य हिस्सा। क्रिकेट के इस सामान्य समाचार के बाद क्रिकेट पर ही एक विशेष रिपोर्ट प्रस्तुत करता है। वो क्या है? एंडिंग। घर में प्रयोग भारी पड़ा। पुरानी कहावत, भाई अब घर में प्रयोग भारी पड़ा, एक विशेष रिपोर्ट तैयार हो रही है अब क्रिकेट के ऊपर। पुरानी कहावत है, लोग जल्दी बूढ़े क्यों होते हैं? क्योंकि वे काम करते हैं। लेकिन मुंबई में भारत के साथ जो कुछ हुआ उसके पीछे कुछ दूसरी वजह रही। नए प्रयोगों और सितारों से लगदग टीम अपने ही मैदान में ढेर हो गई। पांच बल्लेबाजों के साथ खेलने का फैसला कुछ तो दबाव में और कुछ यह सोचकर किया गया था कि इस अनुभव का फायदा विदेशी दौरों के समय काम आ सकता है। भाई जो आज ये खेल खेले हैं और हार कर ढेर हो गई है तो अपने ही मैदान में हार गई है, इसका अनुभव का फ़ायदा विदेशी दौरों में यानी विदेश में खेलने जाएंगे वहाँ पर काम आएगा। पांच गेंदबाजों के साथ मैदान में उतरने के फैसले के पीछे कहीं ना कहीं यह बात तो नहीं थी कि घरेलू धीमी पिचों पर 20 विकेट लेना हमेशा मुश्किल रहा है। यह फैसला यह सोच कर लिया गया था कि वानखेड़े की नम पिच की शुरुआती फ़ायदा उठाया जाए, लेकिन किसे पता था कि यह फैसला गलत साबित होगा और इंग्लैंड के खिलाफ इसी विकेट पर उतरे ये पांच बल्लेबाज सस्ते में लौट आएंगे। वास्तव में हमें टेस्ट सीरीज जीतने की कोशिश करनी चाहिए थी। इसका मतलब है किसी एक गेंदबाज को बाहर कर वीवीएस लक्ष्मण को टीम में जगह दी जाती तो और टॉस जीतने पर पहले बल्लेबाजी की जाती। लेकिन भारतीय टीम ने एक के बाद एक कई गलतियां कर डाली। यह सब इंग्लैंड की उस टीम के खिलाफ हुआ जिसने ना तो माइकल वॉन और टेक ट्रेस्कोथिक जैसे बल्लेबाज थे और ना साइमन जोस, स्टीव हार्मिसन और नंबर वन स्टीफन गाइल्स जैसे गेंदबाज। हैरत नहीं, इंग्लैंड की स्थिति वैसी ही थी जैसे राहुल द्रविड़, सचिन तेंदुलकर, वीरेंद्र सहवाग, अनिल कुंबले, इरफान पठान और मौजूदा फार्मा में चल रहे मुनाफ पटेल या हरभजन सिंह के बगैर। भारतीय टीम विदेश में कोई टेस्ट जीत ले, भारतीयों को भविष्य की रणनीति पर काम करने के लिए दोषी नहीं ठहराया जा सकता। लेकिन घरेलू टेस्ट सीरीज का इस्तेमाल विदेश में किस्मत आजमाने के लिए करना ना तो अच्छा अच्छी रणनीति है ना ही क्षम्य।
भारतीय उपमहाद्वीप में दौरे से पहले जहाँ विदेशी टीमें बहुत सावधानी बरतती है और खासी योजना बनाती है, वहीं घर में भारत के टेस्ट रिकॉर्ड का बचाव करना मुश्किल होता है। भाई वहीं घर में यानी भारत के लोगों को अपने ही देश में टेस्ट रिकॉर्ड का बचाव करना मुश्किल होता है। लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि टीम बचाव करने लायक है ही नहीं। नहीं, टीम तो बचाव करने लायक है, पर वो लोग कोशिश नहीं करते। वो सोचते कि घर में ही तो खेल है, जीत जाएंगे। घरेलू मैदानों पर भारत अपनी बल्लेबाजी और स्पिन गेंदबाजी की वजह से टेस्ट जीतता रहा है, जबकि विदेश में मिले सबक से उसने महसूस किया कि उसे तेज गेंदबाजी की ओर ध्यान देना चाहिए। आप चाहे जितने गेंदबाज रख लें, आपको पांच बल्लेबाज और कुछ प्रार्थना की ज़रूरत होगी। अब तो चेपक या ईडन गार्डन या फिरोज शाह में हमें वह करना चाहिए जो हम कर सकते हैं। किसी भी देश की क्रिकेट टीम की ताकत इस बात से आंकी जाती है कि उसकी टीम कितनी मजबूत है। इंग्लैंड के साथ होने वाले सात एकदिवसीय मैचों के नतीजे चाहे जो हो, लेकिन यह दिख रहा है कि भारत की टेस्ट टीम बिखर चुकी है। भाई इंग्लैंड के साथ टेस्ट टीम में नतीजा चाहे कुछ भी निकले, पर यह दिख रहा है साफ साफ कि भारत की टेस्ट टीम बिखर चुकी है। फील्डिंग के मामले में टीमों का प्रदर्शन अलग अलग सत्रों पे खराब रहा है। भाई फील्डिंग जो हो रही है वो टीमों की खराब हो रही है। जब स्लिप पर फील्डिंग करने वाले दुनिया के चुनिंदा क्रिकेटरों में शुमार राहुल द्रविड़ सीरीज के हर मैच में कैच छोड़ रहे हो तो आप समझ सकते हैं कि कहीं कुछ चूक गया है। भाई जब राहुल द्रविड़ जैसे ही कैच को छोड़ रहे हैं तो आप स्वयं समझ सकते हैं कि कुछ तो चूक गया है। आप इस स्थिति का अंदाज़ा लगा सकते हैं जब युवराज सिंह मैदान में पस्त दिख रहे हों, विशेषज्ञ खिलाड़ी ड्रेसिंग रूम में बैठे हों और गलत आदमी को गलत जगह पर खड़ा किया जाए, यानी सब कुछ ठीक नहीं है, कुछ भी सिस्टम से नहीं चल रहा होता। यह जगजाहिर है कि चैपल गैर पारंपरिक और नए तरीके से ट्रेनिंग दे रहे हैं। वे बल्लेबाजी में पैनापन लाने के लिए उत्तेजना जगाने जैसी ड्रिल करवाते हैं तो फील्डिंग में चुस्ती लाने के लिए मानसिक एकाग्रता पर ध्यान देते हैं। वे नए प्रयोग कर रहे हैं। उनका जोर मानसिक प्रशिक्षण पर भी है। उनका यह तरीका अनूठा है। ड्रिल में भी उत्साह नजर आ रहा है। दरअसल चैपल सिम्पसन के तरीके से आगे का प्रयोग कर रहे हैं ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कोच।
बॉब सिम्पसन ऑस्ट्रेलिया की स्लिप ब्रिगेड को घंटों बैट के किनारे से निकली गेंद को लपकने की प्रैक्टिस करवाते थे। भारत में अजहरुद्दीन ने हैदराबाद में पिच रोल रोलर से निकली गेंदों से सैकड़ों कैच लपके, तब जाकर उनकी हथेलियाँ किसी एक कोण से आने वाली गेंद को लपकने की अभ्यस्त हो पाई थी। विविधता भरी ट्रेनिंग के उलट उसकी पुनरावृत्ति, जो चैपल का तरीका है, इस नज़रिए को दो छोरों को दिखाती है। भाई इस नज़रिए के दो छोरों को दिखाती है, दो किनारों को दिखाती है। उसका पुनरावृत्ति पसंद नापसंद और विश्वास के मामले में चैपल बहुत दृढ़ है। और जैसा कि सौरव गांगुली प्रकरण ने साबित कर दिया कि वे हमलावर होने से भी नहीं चूकते। अब यदि खास तौर से टेस्ट टीम की फील्डिंग का स्तर सुधारने की बात है तो इस बारे में चैपल को नहीं, द्रविड़ को सोचना होगा। आखिर यह उनकी टीम है और खराब फील्डिंग का असर उनके गेंदबाजों के प्रदर्शन पर पड़ता है। मुंबई में मिली हार भारत के लिए ये पिछले चार टेस्ट मैचों में दूसरी है, जिसमें सात बल्लेबाजों ने कुल 25 रन बनाए, साबित करती है कि जो मिथक फैलाया जा रहा था वह गलत था। कराची में मिली हार के बाद भारतीय खेमे में फुसफुसाहट हो रही थी कि कैसे एक पूर्व कप्तान के लिए कमरा बदलना खेल से ज़्यादा अहम हो गया था। हर बात के लिए गांगुली को दोष नहीं दिया जा सकता, इस हार के लिए तो कतई ही नहीं। भाई इस तरह एक पूरा फीचर तैयार किया गया है खेल के ऊपर, क्रिकेट खेल के ऊपर पूरा फीचर इस तरह एक आर्टिकल की तरह तैयार किया गया है। आगे देखो, विशेष लेखन के इस अध्याय में हमने कुछ प्रचलित क्षेत्रों की बात की है। भाई उस लेखन में जो पत्रकार ने रिपोर्ट तैयार की है उसमें कुछ प्रचलित क्षेत्रों की बात की है। हालांकि विषय बहुत से हैं, उनके आयाम कई है, विशेषज्ञता हासिल करने के उनके पैमाने अलग-अलग हैं। मूल बात यह है कि जब भी हम किसी खास विषय को उठाते हैं, भाई बात का मुद्दा सिर्फ इतना है कि जब भी हम खास विषय को उठाते हैं, उसके बारे में लिखते हैं या बात करते हैं, तो इस बात का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारा पाठक, दर्शक या श्रोता कौन है, हमारी बात उसे समझ में आ रही है या नहीं आ रही, हम अपनी बातों की अभिव्यक्ति ठीक से कर पा रहे हैं या नहीं, हमारे तथ्य और तर्क में तालमेल है या नहीं है। ये तमाम बातें ऐसी हैं जो किसी भी लेखन को विशिष्टता प्रदान करती है।
भाई अब सूचनाओं के स्रोत देखो, भाई कैसे सूचनाओं के स्रोत होने चाहिए। कोई सूचना को हम पत्रकार लिखता है तो कैसे स्रोत होने चाहिए, मंत्रालय के सूत्र होने चाहिए, प्रेस कॉन्फ्रेंस और विज्ञप्तियाँ होनी चाहिए, साक्षात्कार होना चाहिए, सर्वे और जांच समितियों की रिपोर्ट्स होनी चाहिए, उस क्षेत्र में सक्रिय संस्थाएं और व्यक्ति होने चाहिए, संबंधित विभागों और संगठनों से जुड़े व्यक्ति, इंटरनेट और दूसरे संचार माध्यम, स्थायी अध्ययन प्रक्रिया। तो इस प्रकार हमने इस चैप्टर को line to line, word to word पूरा एक्सप्लेन किया। इसमें विषय अखबार में छपने वाली इम्पोर्टेंट न्यूज़ यानी विशेष लेखन के स्वरूप और आकार को हमने खुलकर एक्सप्लेन किया, खुलकर पढ़ा कि चैप्टर में एक एक लाइन में क्या बताया गया है, विशेष लेखन क्या होता है, उसमें कौन सी भाषा शैली का प्रयोग होता है, क्षेत्र में कौन-कौन से ऐसे क्षेत्र हैं जिसमें विशेषज्ञता प्राप्त की जा सकती है और एक विशेषज्ञता प्राप्त करने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत होती है, किस तरह हम उसमें विशेषज्ञता को हासिल करके एक अच्छा रिपोर्टर बन सकते हैं। और हर चीज़ को हमने इसमें देखा। हमने इसमें रिपोर्ट्स को भी देखा कि किस तरह पत्रकार ने खेल जगत के ऊपर, सुन सराफे के ऊपर हर चीज़ पे एक एक रिपोर्ट का एग्जाम्पल दिया है, सूचनाओं का स्रोत भी देखा। तो इस तरह हमने हर चीज़ को लाइन टू लाइन और वर्ड टू वर्ड इसके एक्सप्लेनेशन को पढ़ा और चैप्टर को समझा। आई होप आपको चैप्टर अच्छे से समझ आया होगा। अगर चैप्टर अच्छे से करा है हमने तो हम आगे आने वाले क्वेश्चन आंसर्स को लघु उत्तरात्मक, अति लघु उत्तरात्मक हर तरह के क्वेश्चंस को इजीली सॉल्व कर पाएंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना। आने वाली वीडियोस की वेट करना। तब तक के लिए थैंक यू।